नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube Channel Yatri Suvidha में। आज के इस वीडियो में जानेंगे कि AC Three Tier Coach को कैसे पहचानें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इस वीडियो में जानेंगे ऐसे दो पॉइंट्स के बारे में जिससे आप आसानी से एक AC Three Tier Coach को पहचान सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला, AC Three Tier Coach पर AC Three Tier लिखा होता है, जिससे आप आसानी से एक AC Three Tier Coach को पहचान सकते हैं। दूसरा, AC Three Tier coaches पर एक यूनिक कोड लिखा होता है, जैसे B one, B two, B three, B four, B five और इस सीरीज में आगे। तो इस तरह से आप आसानी से एक AC Three Tier Coach को पहचान सकते हैं। तो इस वीडियो हमने जाना AC Three Tier Coach को कैसे पहचानें। इसकी अधिक जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को भी चेक कर सकते हैं। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।